मार्केट से केले लाने के बाद दूसरे दिन जो है केले कुछ इस तरीके से होने लगते हैं और इनको कोई भी खाना पसंद नहीं करता है, फिर इन केलों को फेंकना पड़ता है। तो इसके लिए आज मैं आप लोगों के साथ एक रेस, ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिससे केले आपको फेंकने नहीं पड़ेंगे। तो सबसे पहले ग्राइंडर जार में जो है केलों को इस तरीके से तोड़ करके डाल देना है। तो मैंने यहाँ दो केले इसमें डाल दिए हैं। उसके बाद इसमें आधा कप चीनी डाल देंगे और साथ में ये मलाई वाला दूध डाल दिया है और इसको जो है अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, यानी कि पीस लेंगे। यहाँ मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है केले को। इसके बाद इसी ग्राइंडर जार में जो है एक कप गेहूं का आटा डाल देना है और इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। गेहूं का आटा अच्छे से मिलने के बाद मैंने इसमें निकाल दिया है और जब इसको अच्छे से ब्लेंड किया था तो थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड किया था मैंने, तो आप भी अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ कुछ इस तरीके का घोल बनाकर तैयार करना है। उसके बाद मैंने इसमें आधा छोटी चम्मच पिसी पिसी हुई सौंफ डाल दी है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये बैटर हमारा बनकर तैयार है। अब इस तरीके से कुछ पकौड़ी जैसी लेनी है हाथ में और गर्म ऑयल में जो है इस तरीके से डालते जाना है। सारी पकौड़ियों को इस तरीके से जो है डाल देंगे और इनको जो है लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेना है, पलट पलट कर सभी तरफ से। तो यहाँ मैंने ये पकौड़ियाँ इसमें डाल दी हैं। अब इनको पलटते हुए अच्छे से जो है सेक लेंगे। तो ये जो रेसिपी मैंने बनाई है ना, ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। आप भी अपने घर में जब भी केले बचे ना, उनको कोई खाना पसंद ना करे तो ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छे लगते हैं ये गुलगुले। तो यहाँ मैंने इनको जो है अच्छे से सेक लिया है दोनों तरफ से और ये अच्छे से सेक चुके हैं। ये देखिए अभी इनको जो है बाहर निकाल देंगे। इसी तरीके से जो है बाकी की पकौड़ियाँ भी ये बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो है ये बचे हुए केले की पकौड़ी बनकर तैयार हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। ये देखिए अभी मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट पकौड़ी बनकर तैयार हुई हैं। तो आपके घर में जब भी केले बचे हैं आप जो है ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।